आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं अन्बॉक्स करने वाला हूं ब्रॉदर का एक और लेटेस्ट और नया प्रिंटर जिसका मॉडल नंबर है डी सीपी टी फाइव ट्वेंटी डबनु आज की इस वीडियो में एक और नया प्रिंटर अन्बॉक्स करने वाला हूं जो की ब्रॉदर का प्रिंटर है जिसका मॉडल नंबर आप यहां पर देख सकते हैं और यह बॉक्स रखा हुआ है मेरे सामने बिल्कुल फ्रेस और सिल पैक तो आज इस पूरी वीडियो में हम इस स्टोर से तो अगर आप इस प्रिंटर को पर्चेस करना चाहते हैं या फिर इसका लिटेस्ट प्राइज ओनलाइन देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक नीचे डिस्क्पिशन में मिल जाएगा और ब्रोदर के प्रिंटर पर मैंने कई सारी वीडियो पहले बना रख रख और गाइस मिलने क्या क्या वाला आपको वह यहां आप देख सकते हैं 150 पेजिस की आपको ट्रे मिल जाती है इसमें मैनुवल फीड स्लॉट भी दिया गया इसमें आपको और यह लिखा है वान लाइन LCD LCD डिस्प्ले आपको मिलने वाली है वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ यह वाई प्रिंटर आता है 7500 पेजिस दे रहा है आपको ब्लैक इंक के पिचेतर सो पेज आप प्रिंट कर सकते हैं इस ब्लैक इंग से रिफिल टैंक सिस्टम आपको इसमें मिलने वाला है तो चलिए भाई अभी मैं इसकी अन्बॉक्सिंग करके दिखा देता हूं आपको अन्बॉक्सिंग के बाद गाईज मैं आपको इसके लास्ट में प्राइज बताने वाला हूं वीडियो में लाश्ट तक बने रहेगा वीडियो बहुत इंफोमेटिक होने वाली आप लोगों के लिए यह देखिए गाईज कुछ इस तरह का बॉक्स आपको मिलने वाला है यह रही हमारी ब्लैक इंक और यह रखी हमारी तीन कलर इंक इसमें आपको मिल जाएंगी अभी मैं और एक मिल जाती है गाईज इसमें पावर केवल पावर कॉर्ड तो इसे रखता हूं मैं निकाल के साइड में यह आप देख पाने हमारा प्रिंटर है यह देखू वाईज यह आगया हमारा प्रिंटर बाहर और अभी मैं इसे पूरे तरीके से निकाल लेता हूं बिलकुल बाहर येस तो बॉक्स खाली हो चुका है बॉक्स में कुछ भी नहीं बचा है अभी तो यह आ गया भाई हमारी मेन यूनिट प्रिंटर की आ गई है बाहर और यह देख लो इसकी फ्रंट साइड कुछ इस तरह की मिलने वाली है आपको अभी मैं से फॉलो थिंट से निकाल लेता हूं यह इसमें कुछ डॉक्मेंटेशन्स मिले है मुझे अभी मैं आपको इससे खोल के दिखाऊंगा इन्हें साइड में रख देता हूं पहले पहले प्रिंटर की हम बात कर लेता है भाई तो कुछ इस तरह का प्रिंटर हमारा होने वाला है गाईज एक बार देख लो आप जिसका मॉडल नंबर है DCPT-520W मैं कलर प्रिंटर आपको दिखा रहा हूं जैट प्रिंटर जो की ब्रोदर की तरफ से ओफर किया जाता है यह हो गया इसका स्कैनर पार्ट और यह कुछ आपको इस तरह की डिस्प्ले मिलती है इसमें यहां पर आपको मिलता है इसमें टैंक रिफिलिंग का सिस्टम इसे भी ओपन करके दिखा देता हूं मैं यह देखो यहां पर आप बहुत एजिली अपनी इंक को रिफिल कर सकते हैं बहुत एजिली क्योंकि टैंक सिस्टम है सीधर टैंक मार्केट इसी लाइए और कलर वाइज आप इसमें इंसर्ट कर दिजिए बहुत इजिए से रिफिल करना तो ऐसा कुछ प्रिल्टर गाईज आपको मिलने वाला है 150 शीट्स की आपको ट्रे मिल जाती है एक बार में है अब लिए मिल्केस में तीर मिल्के तो यह तीर मिलते हैं इसमेck इंनक जो कि हमने कलर वाइज इंसर्ट करनी होती है कैसे करनी वह वह अपको और एक मिल्ट के आइक तो तो यह तो चार तरह कि हमें इंक मिलते हैं इसके अंदर और साथ में लिए एक बेटा केबल जिसकी हेल्प से आप इसे अपने लाप्टॉप से या पीसी से कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू दिस वायर और वैसे इसमें वाइरलेस कनेक्शन भी काई जी वाइफाई के साथ आता है अ इसके अलावा कुछ डॉक्मेंटेशन और मिले हैं इन्हें भी देख लेते हैं एक बार कि यह ब्रॉदर की तरफ से ओफर की जाते हैं कुछ डॉक्मेंटेशन्स यह है यह मिलती है भाई हमें कुछ ट्रे टाइप की यह मैं आगे बता हुआ मुझे भी नहीं पता किस काम आने वाली है तो यह दो ट्रे मिली है इसमें प्लास्टिक की यह कहीं न कहीं पेपर को या कुछ एक्स्ट्रा प्रिंट करने के डेफिनिकली काम आने वाली है और भाई सा ताइम ब्रोधर का कोई भी प्रिंटर पर्चेस कर रहे गा इस तो यह आप जरूर देख लिजेगा जरूर पढ़ लिजेगा इससे आपको पूरी नोलिज हो जाएगी कि आपको प्रिंटर को कैसे सेट अप करना है कैसे इसमें इंक इंसर्ट करनी है और कैसे उसे कनेक्शन बनाना है उसका वाइफाई का कनेक्शन या वायड वाला कनेक्शन तो अगर आप पहली बार ब्रोधर पर जा रहे तो इसे भाई जरूर पढ़ लिजेगा आप यूजर मैनुवल को साथ में आपको मिल रहे है भाई एक ब्रोधर के सॉफ्ट्वेर्स की सीडी यह द अगर कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिगा डाफिनिटली माँसर करूँगा और अगर आप इस प्रिंटर के उपर कोई डेडिकेट वीडियो देखना चाहते हूँ तो में को कमेंट कीजिगा ना पूरी कोशिश करूँगा आपके लिए मैं व